हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, प्रतिवर्ष 20 मार्च को विश्व मौखिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। आज दुनिया भर में World Oral Health Day मनाया जा रहा है। इसे मनाने का उद्देश्य लोगों को उनके दांत और मसूड़ों के प्रति जागरूक करना है और पूरे मुंह के प्रति भी जागरूक करना है। इसे पहली बार 2013 में मनाया गया था। World Oral Health Day हर वर्ष 20 मार्च को मनाया जाता है। इसे पहली बार, जैसे मैंने आपको बताया, 2013 में मनाया गया था। इसकी शुरुआत वर्ल्ड डेंटल फेडरेशन द्वारा की गई थी। एफडीआई का मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसे मनाने का उद्देश्य लोगों को मुंह की सफाई के प्रति जागरूक करना है। डॉक्टर हमेशा लोगों को दिन में दो बार ब्रश करने की सलाह देते हैं। एफडीआई द्वारा World Oral Health Day साल 2013 में शुरू किया गया था। इसके बाद हर वर्ष 20 मार्च को World Oral Health Day मनाया जाता है। इसके बाद साल 2014 से international association of dental students के सहयोग से एफडीआई एक वार्षिक विश्वव्यापी प्रतियोगिता भी आयोजित कराता है। कोरोना महामारी के चलते अब ऐसी प्रतियोगिता का आयोजन ऑनलाइन किया जा रहा है। आधुनिक समय में खराब जीवन शैली, अनुचित खान पान और तनाव के कारण लोग कई तरह की बीमारियों से परेशान हैं। इनमें मुंह के रोग भी शामिल हैं। लोगों को अपनी सेहत के साथ साथ अपने मुंह का भी खास ख्याल रखना चाहिए। इसके लिए दिन में दो बार ब्रश करें, इससे मुंह के रोगों का खतरा कम होता है। नियमित ब्रश करें। आप सभी जानते हैं कि दिन में दो बार ब्रश अवश्य करें। नियमित ब्रश न करने से दांत पीले पड़ जाते हैं, मसूड़ों में पायरिया हो जाता है। लेकिन ब्रश खरीदते समय इस बात का ध्यान रखें कि ब्रश का बाल नरम हो ताकि दांत के इनेमल को नुकसान ना हो। दोस्तों, मसूड़ों को मसाज कैसे करें? नियमित रूप से मुंह का मसाज करना चाहिए। इसके लिए नीलगिरी, गंधपुरा और पुदीना का तेल का इस्तेमाल करना चाहिए। इन तेलों में एंटीसेप्टिक गुण मौजूद रहते हैं। गुनगुने पानी में नमक या खाने वाला सोडा डालकर मुंह में गरारा करने से मुंह की गंदगी साफ हो जाती है। नियमित रूप से ऐसे करने पर बैक्टीरिया समाप्त हो जाते हैं। अपने खाने में स्वस्थ भोजन का उपयोग करें। खाने में हरी पत्तेदार सब्जियां, ताज़े फल, अंकुरित चना, साबुत अनाजों को शामिल करें।
पाचन क्रिया, जीवन शैली, तनाव आपके मसूड़े को प्रभावित करता है, इसलिए पाचन क्रिया पर विशेष ध्यान दें। दोस्तों, हमें अपने दिनचर्या में ग्रीन टी शामिल करनी चाहिए। ग्रीन टी में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जिसमें ओरल कैविटी और कीवाणु को दूर करने में मदद मिलती है। पान मसाला, सिगरेट और धूम्रपान का सेवन ना करें, इससे दांत पर पीलापन आ जाता है। विश्व में 90% मुंह के कैंसर ऐसे मरीज पाए जा रहे हैं जो धूम्रपान का सेवन करते हैं, इसलिए आप धूम्रपान ना करें। वर्ष 2022 के लिए world oral health day की थीम है be proud of your mouth for your happiness and well being, मतलब हिंदी में अपनी खुशी और भलाई के लिए अपने मुंह पर गर्व करें। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं इस वीडियो में मैंने आपको World Oral Health Day से जुड़ी सारी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं कमेंट बॉक्स में सबसे पहले आप ये बताएं कि आप मुंह की सफाई के लिए क्या करते हैं और हमें क्या ऐसा करना चाहिए जिससे हमारा मुंह हमेशा स्वस्थ रहे। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।